प्रेंट्स हमारे इस फेजबुक स्रीज में आज मैं आपको बताने वाला हूं कि फेजबुक में टू फेक्टर अथेंडिकेशन कैसे एनेबल करें कैसे आउन करें आपने बिल्कुल सही सुना प्रेंट्स आज काल बहुत सारे लोग के मेसेज आ रहे हैं कि उनका फेजबुक अचांच होता है तो आपका सारा मेहनत थो वेश्ट रह glands हो जाता है आपको फिर शेंसे आपका प्रेसबुक अकांट बनाना होता है क्यूंकि एक और आकांट हें रेक होने के बाद दूबारा असको करना 99 पर्शनमरगाव पॉसीबल नहीं होता है Aya Aya! ऐसा da में कोई न्यू लोकेशन न्यू डिवाइस या न्यू ब्राउजर से आपके आकाउंट पर जो लॉगिन करने के लिए कोसिस करेगा ऐसे केस में आपको इमीडियेटली नोटिफिकेशन आएगा और आपके अप्रूबल के बीना वो लॉगिन करी नहीं सकते इविन आपको करने के लिए यह कर लेना जरूर यह vorstellen कỏi स्षाटिंग्स जो है कैसे करते हैं मैं आपको इस वीडियो Friends, मैं already computer screen पे आ चुका हूँ, आपको सबसे पहले आपका जो Facebook account है, उसमें आपको login हो जाना है, Login होने के बाद आपको top पे, right hand side पे आप देख सकते हैं मेरे mouse यहां पे है, वहां पे account लिखा हुआ है, जैसे mouse over करेंगे तो account दिखाई दे रहा है, या फिर आपका profile picture दिखाई दे रहा होगा वहां पे, वहां पे आपको करना होगा click, जैसे ही आपने click किये, यहां पे आप देख सकते हैं, नीचे drop down में setting and privacy लिखा हुआ आ गया, अब यह setting and privacy पे आपको करना होगा click, जैसे ही मैंने setting and privacy पे click किया, और एक छोड़ा सा page open हो गया जहां पे लिखा हुआ है settings, तो यह settings पे आपको करना होगा click, settings पे click करने के बाद, इस टाइप के एक new page open हो गया, left side में बहुत सारा options आप देख सकते हैं, उसमें से security and login उस पे आपको करना होगा click, जैसे ही आप security and login पे आप click करेंगे, यहां पे आप देख सकते हैं, एक new page open ह यहां पे थोड़ा सा नीचे हमें scroll down करना है, आप देखेंगे, मैं अगर थोड़ा सा नीचे scroll down करूँ, यहां पे लिखा हुआ है two factor authentication, अब हमे two factor authentication जो है, इसको on करना है, यह क्या लिखा हुआ है, use two factor authentication, तो यहां पे two factor authentication on करने के लिए यह भी मेरा on नहीं है, यहां पे हमक उप्सेंगर को यहां पर अगर आपको मुबाइल नंबर नहीं है तो यहां पर आप फोन नंबर आड़ कर सकते हैं अभी मालन जी कि मेरा मुबाइल नंबर आड़ है जो number मैं यहां पर select करने के बाद मुझे यहां पर continue पर click करना है so continue पर जैसे ही click किया यहां पर आप देख सकते हैं मेरे जो mobile है जो number मैंने डाला है उस mobile पर आप देख सकते हैं यहां पर security code send किया हुआ है वो security code यहां पर डालने के लिए बोल ला है तो यह security code मैंने डाल दिया, डाल के इसको कर दिया, continue, जैसे ही security code डाल के मैंने continue कर दिया, यहाँ पे two-factor authentication on का message आ गया, और इसका कर देता हूं, done, यहाँ पे जैसे ही मैंने done कर दिया, यहाँ पे देखिए, do you want this number to use to help make connections and send the most relevant, यहाँ पे इसी number को, यह पूछ रहा है कि connection और इसके related, तो इसको हम yes use number यह कर देते हैं, तो अगर आप नहीं करना चाहेंगे, तो not now भी आप कर सकते हैं, यहाँ पे यह number मेरा update हो गया, तो इसको कर देते हैं, okay, तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा, इसी account पे, अभी मान लिजे कि मैं इसको close करता हूँ, मैं फिर से इस account पे login हो जाता हूँ, देखे, मैं मेरा facebook पे फिर से login हो गया, login होने के बाद अभी आपको दिखाऊंगा, two factor authentication जो है, आपको यह accounts पे जाना है, setting and privacy पे जाना है, फिक से settings पे आपको click करना है, settings पे click करने के बाद, यहां पे आप security and login आपको लिखा हुआ आ रहा है, और इसके बाद थोड़ा सा आप निचा आएंगे, अभी देखे, यह two factor authentication on लिखा हुआ आ गया, पहले off था, यहां पे कुछ भी नहीं था, अभी यह on लिखा अगर on लिखा हुआ, इस type के blue color में आया, तो आपका account secure हो गया, यानि आपका account two factor authentication on हो गया, so friends, इस तरीके से आप आपका Facebook account का two factor authentication आप जोरूर यूज करिए, यहां पे एक security region में बताऊंगा, जो मैं अभी video shoot करते बद आपको मेरा number दिखाई दिया, आपको आपका number किसी को दिखाना नहीं है, कि कौन से number आप यहां पे security region point of view आपने डाले हैं, वो number किसी को दिखाना नहीं है, अगर आप दिखाऊगे, तो दिक्कत हो सकते हैं, account safe होने का ओएक region होता है, तो आप इन number को हमेसा hide अखिए, किसी को share मत करिए, so friends, आप मुझे comments में बताना यह video कैसे किये हैं, आपको मेरा request है, please आप subscribe करेना, क्योंकि इस ताइब के important technical video, digital marketing के related, हम आपके लिए लाते रहते हैं, वो भी completely free of cost में, अगर आपको कुछ दिक्कत है, आप कहीं पे अटक रहे हैं, तो आप मुझे comments में पूछ सकते हैं, इसके साथ साथ आप मुझे Instagram में भी DM कर सकत हैं, या फिर आप हमें LinkedIn पे आप follow कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत है, आप मुझे पूछ सकते हैं, तो मैं आपको definitely guide करूँगा, and मैं आपको इतना है request करूँगा, please, आप please subscribe करना मन भूलना, thank you.